ये कहानी एक ऐसे कैदी की है जिसे कत्ल के जुर्म में दुनिया की सबसे खतरनाक जेल में भेज दिया जाता है, जो दूर कहीं समंदर के बीच में मौजूद है, जहाँ से किसी भी कैदी के लिए भागना लगभग नामुमकिन है। लेकिन इस कैदी के लिए नामुमकिन जैसा कुछ भी नहीं होता है और वह यहाँ से भागने में कामयाब हो जाता है। जानेंगे इस कहानी में जो फ्रांस के व्यक्ति हेनरी के जीवन पर आधारित सच्ची कहानी है। तो कहानी की शुरुआत में 1931 के पेरिस शहर को दिखाया जाता है, जहाँ हर तरफ लोग एंजॉय कर रहे होते हैं। तभी Papillon नाम का एक आदमी घर के अंदर घुस जाता है, जो पेशे से एक safecracker है और वह तिजोरी लूट कर उसमें से सभी कीमती सामान चुरा लेता है और उसे बेचने के लिए अपने बॉस के पास जाता है, जिसे वह चुराए हुए डायमंड्स दिखाता है और उसका बॉस उसके बदले में कुछ पैसे उसे दे देता है। तभी हम एक लड़की को क्लब में काम करते हुए देखते हैं जो Papillon की गर्लफ्रेंड है। जब वह उससे मिलने क्लब के बाहर आती है तो Papillon उसे कुछ डायमंड्स के टुकड़े दिखाता है और उसके पास एक नेकलेस भी होता है जो वह उसे दे देता है, जिसे उसने अपने बॉस से छुपा लिया था। लेकिन तभी एक आदमी Nenette के हाथ में उस हार को देख लेता है। अब वे दोनों एंजॉय करते हुए अपने घर पहुंचते हैं। तभी Nenette Papillon से चोरी छोड़ने के लिए कहती है, क्योंकि वह उसके साथ गांव जाकर एक नई शुरुआत करना चाहती है। Papillon कहता है कि छह महीने बाद वह उस जगह चलेंगे, तब तक वह यहाँ रहकर काफी पैसा कमा लेगा। तभी वहाँ पुलिस आ जाती है जो मर्डर के इल्जाम में Papillon को अरेस्ट कर लेती है और उसे अपने साथ ले जाती है। दरअसल ये मर्डर उसके बॉस ने किया था, लेकिन पेपी को फंसाने के लिए उसने इसका इल्जाम उसके ऊपर लगा दिया। अब जेल में Nenette उससे मिलने आती है। वह पेपी से कहती है कि वह उसके लिए अपील करेगी, लेकिन पेपी जानता है कि इन सब का कोई फायदा नहीं है, उसका बॉस उसे जेल से बाहर नहीं आने देगा, इसीलिए वह Nenette से उसे भूल जाने के लिए कहता है। अब सभी कैदियों को मेडिकल के लिए ले जाया जाता है। तभी पेपी के पास एक आदमी आता है जो उसे एक दूसरे कैदी के बारे में बताता है, जिसने बहुत सारे पैसे को अपने पेट में छुपा कर रखा है, इसीलिए सभी कैदियों की नजर उस पर होती है। अब इन सभी कैदियों को जहाज से French Guiana के लिए ले जाया जाता है, जहां की जेल से भागना इन कैदियों के लिए नामुमकिन है और इन सभी कैदियों की बाकी की जिंदगी उसी जेल में बीतने वाली है। तभी पेपी Dega नाम के उस शख्स से मिलता है जिसने पैसों को अपने पेट के अंदर छुपा रखा है। वह Dega से कहता है कि जेल से भागने के लिए उसे थोड़े पैसों की जरूरत है, अगर वह उसकी मदद करता है तो वह उसके बदले में उन सभी कैदियों से उसकी रक्षा करेगा जो उसकी जान के पीछे पड़े हैं। लेकिन Dega पेपी की मदद करने से साफ मना कर देता है। अब जब रात में सभी लोग सो रहे होते हैं तभी एक आदमी Dega के पास सो रहे कैदी को मार देता है और उसका पेट काटकर अंदर छुपे हुए पैसों को निकाल लेता है। जब Dega ये देखता है तो वह काफी डर जाता है और वह समझ जाता है कि उसकी जान भी खतरे में है, इसीलिए वह अगली सुबह पेपी से मिलता है। उसे बताता है कि जल्दी ही उसकी पत्नी उसे यहाँ से निकाल लेगी, लेकिन तब तक के लिए उसे प्रोटेक्शन चाहिए, जिसके बदले वह पेपी को पैसे देने के लिए राजी हो जाता है। अब जब रात होती है तो एक बार फिर से वह आदमी Dega की तरफ उसे मारने के लिए बढ़ता है, लेकिन तभी पेपी उस पर हमला करके उसे पीटने लगता है और उसकी धुलाई करके Dega को बचा लेता है।
जब गार्ड्स को इसके बारे में पता चलता है तो वह पेपी को एक सेपरेट सेल में ले जाकर उसे कड़ी सजा देते हैं, जिसके बाद जहाज़ अगली सुबह उस आइसलैंड पहुँच जाता है और इन सभी कैदियों को जहाज़ से उतार कर उस जेल में शिफ्ट कर दिया जाता है। वहाँ का जेल वार्डन उन्हें जेल के सभी रूल्स समझाता है और बताता है कि अगर उनमें से किसी ने भी भागने की कोशिश की तो उनकी सजा और कड़ी कर दी जाएगी। अब अगले दिन सभी कैदियों को पत्थरों की खदान में काम करने के लिए भेज दिया जाता है, जहाँ पेपी एक ऐसे आदमी से मिलता है जो उसे इस जेल से निकालने में उसकी मदद कर सकता है। वह कहता है कि उसकी बोट नदी के उस पार है, जो अगले तीन दिनों में यहाँ से जाने वाली है, लेकिन इसके लिए उसे पाँच हज़ार डॉलर देने होंगे। पेपी जिसके लिए मान जाता है। तभी कुछ कैदियों को Dega के पैसों के बारे में पता चल जाता है और जब वे नहाने जाते हैं तो वे लोग उन पैसों को छीनने के लिए उस पर हमला कर देते हैं, जिसके बाद पेपी और उनके बीच लड़ाई शुरू हो जाती है और इस लड़ाई में पेपी उन सभी को मार मार कर उन्हें अधमरा कर देता है और Dega को उनसे बचा लेता है। अब Dega को डर सताने लगता है कि उसकी सजा पूरी होने से पहले ही दूसरे कैदी उसे मार देंगे, इसीलिए वह भी पेपी के साथ वहाँ से भागने के लिए कहता है, जिसके अगले दिन वहाँ उस कैदी को लाया जाता है जिसने पिछली रात दो गार्ड्स की हत्या करके वहाँ से भागने की कोशिश की थी और ये पेपी का वही दोस्त होता है जो उसे जेल में मिला था, जिसके बाद उसे एक मशीन के अंदर डालकर उसका सर कलम कर दिया जाता है और उसकी बॉडी को पेपी और Dega के हवाले कर दिया जाता है। जब वे लोग उसे दफन करने के लिए ले जा रहे होते हैं तो Dega खून देखकर घबरा जाता है और ज़मीन पर बैठ जाता है। तभी एक गार्ड आकर उसे पीटने लगता है और पेपी जब ये देखता है तो वह गार्ड पर हमला करके वहाँ से भाग जाता है। पुलिस वाले उसका पीछा भी करते हैं, लेकिन वह उनसे बचने के लिए पानी में कूद जाता है और वहाँ से बच निकलने में कामयाब हो जाता है। जब Dega ये देखता है तो हैरान रह जाता है। तभी कुछ पुलिस वाले आकर उसे वापस जेल के अंदर ले जाते हैं। अब पेपी जंगल से होते हुए उस आदमी के पास पहुँचता है जिसने पैसों के बदले बोट देने का वादा किया था। वह पेपी से पैसे माँगता है, लेकिन पेपी कहता है कि अभी उसके पास कोई पैसा नहीं है, उसका सारा पैसा पेरिस में है। अगर वह यहाँ से निकलने में उसकी मदद कर दे तो वह उसे बहुत सारा पैसा दे सकता है। ये बात सुनकर उस आदमी को गुस्सा आ जाता है और उसके लोग पेपी को हर तरफ़ से घेर लेते हैं और उसे फिर से पकड़कर वापस से जेल में भेज देते हैं और इसी काम का वार्डन उन्हें दुगना पैसा देता है। अब पेपी को वार्डन के सामने पेश किया जाता है, जो कहता है कि जिस गार्ड पर तुमने हमला किया था वह खुशकिस्मती से ज़िंदा बच गया है, वरना तुम्हारा भी वही हाल होता जो तुम्हारे दोस्त का हुआ था। वार्डन पेपी की सजा को और कड़ी कर देता है और उसे दो साल की सजा के लिए दूसरे आइसलैंड सेंट जोसेफ भेज देता है, जहाँ हर तरफ़ साइलेंस है और इस सजा में ज़्यादातर कैदियों की मौत हो जाती है, क्योंकि खाने के नाम पर कैदियों को बस सूप का पानी दिया जाता है। अब अगले दिन वह गार्ड पेपी के सेल में आता है, जिस पर वह हमला करके भागा था, जो उसे बुरी तरह पीटना शुरू कर देता है। तभी पेपी का सर दीवार से टकराता है और उसके सर से खून बहने लगता है, जिसके बाद पेपी उस खून से दीवार पर अपना हैंड प्रिंट लगाता है। अब पेपी भूख और प्यास के कारण बहुत कमज़ोर हो चुका है। तभी एक दिन उसे पानी की बाल्टी में एक नारियल और एक लेटर मिलता है, जो उसके दोस्त Dega ने उसके लिए भेजा था। उस लेटर में लिखा होता है कि अब से हर रोज उसे खाने में नारियल मिलेगा। पेपी ये देखकर बहुत खुश होता है। तभी एक दिन दूसरे गार्ड को शक हो जाता है और वह उस बाल्टी में नारियल को देख लेता है। इसके बाद वार्डन पेपी के पास आता है और उसे उस आदमी का नाम बताने के लिए कहता है जो उसे नारियल भिजवाता था, लेकिन पेपी Dega का नाम नहीं बताता है और इस गुस्ताखी के लिए वार्डन उसके खाने का राशन आधा करवा देता है। अब पेपी उस सेल में रहकर बहुत ज्यादा कमजोर हो जाता है और उसकी हालत मरने जैसी हो जाती है। अब एक दिन वार्डन फिर से उसके पास आता है और उसे उस आदमी का नाम बताने के लिए कहता है। अगर वह ऐसा करता है तो उसकी सजा कम कर दी जाएगी। वार्डन को लगता है कि Papillon अब टूट चुका होगा और वह उसे उस आदमी का नाम बता देगा, लेकिन इस बार भी पेपी उसे कोई नाम नहीं बताता है, जिसके बाद वार्डन का गुस्सा और बढ़ जाता है और वह उसकी सजा को और कड़ी कर देता है और उसके सेल के अंदर अंधेरा कर दिया जाता है, जिसकी वजह से पेपी अपना दिमागी संतुलन खो देता है और उसे तरह तरह के विजन्स आने लगते हैं। वह अपनी जान लेने की कोशिश भी करता है, लेकिन वह ऐसा नहीं कर पाता है। अब धीरे धीरे समय बीतता जाता है और उसकी दो साल की सजा पूरी हो जाती है। पेपी को उस सेल से निकालकर इलाज के लिए हॉस्पिटल ले जाया जाता है, जहां उसका दोस्त Dega उससे मिलने आता है। दरअसल अब Dega जेल में वार्डन के लिए काम करता है, लेकिन वह पेपी को जिंदा देखकर बहुत खुश होता है और उसे बताता है कि इसी संडे को जेल के अंदर एक फिल्म चलेगी जिसमें जेल के सभी अधिकारी व्यस्त रहेंगे और जेल की सुरक्षा भी ज्यादा कड़ी नहीं रहेगी और इसी मौके का फायदा उठाकर पेपी वहां से भाग सकता है। Dega बताता है कि उसकी वाइफ ने उसके ही वकील से शादी कर ली है और अब यहाँ से निकलने की उसकी आखिरी उम्मीद भी खत्म हो चुकी है, इसीलिए Dega भी उसके साथ जेल से भागना चाहता है। अब पेपी चार लोगों का एक ग्रुप बनाकर जेल से भागने की प्लानिंग करता है, जिनमें से एक आदमी कहता है कि वह किसी ऐसे आदमी को जानता है जो उन्हें बोट दिला सकता है। अब जब शाम को फिल्म शुरू होती है तो Dega उन ऑफिसर्स की ड्रिंक में नींद की गोलियां मिला देता है, जिसकी वजह से वे बेहोश हो जाते हैं और पेपी अपने सभी साथियों के साथ जेल की दीवार से कूद जाता है, लेकिन दीवार कूदने से Dega का पैर टूट जाता है और वह जख्मी हो जाता है। अब ये चारों लोग उस जंगल से होते हुए उस आदमी के पास पहुंचते हैं जो उन्हें पैसों के बदले एक बोट देता है और अब ये सभी लोग उस बोट में बैठकर वहां से निकल जाते हैं। लेकिन ये बोट काफी पुरानी होती है, जिसकी वजह से उसके अंदर पानी भरने लगता है। तभी वे देखते हैं कि वहां एक बहुत बड़ा तूफान आने वाला है। अगर उन्होंने बोट से वजन को कम नहीं किया तो वे सभी लोग डूब जाएंगे। तभी उनका एक साथी Dega को बोट से उतारने के लिए कहता है, क्योंकि वह पहले से ही काफी जख्मी हो चुका है। लेकिन अब पेपी अपने दोस्त Dega को खोना नहीं चाहता, इसीलिए वह ऐसा करने से मना करता है। लेकिन सेलर Dega को मारना चाहता है और वह उस पर चाकू से हमला कर देता है। लेकिन पेपी Dega को सेलर से बचाने के लिए उससे भिड़ जाता है और उनके बीच जबरदस्त लड़ाई शुरू हो जाती है। ये देखकर Dega को भी गुस्सा आ जाता है और वह वहां पड़े चाकू को उठाकर सेलर पर हमला कर देता है और उसे जान से मार देता है, जिसके बाद वे उसे बोट से निकालकर समंदर में फेंक देते हैं। तभी वहां अचानक से तूफान आ जाता है और जब पेपी जागता है तो वह अपने आप को एक टापू पर पाता है, जहां उसके आसपास बहुत सारे आदिवासी लोग होते हैं जिन्होंने उन्हें बचा लिया होता है। तभी उसके पास एक महिला आती है जो उसे बताती है कि उसके दोनों साथी सुरक्षित हैं और वह इस वक्त कोलंबिया में है और वह महिला ये भी जानती है कि वे किस जगह से आए हैं, जिसके बाद वह नन पेपी से प्रार्थना करने के लिए उसके साथ आने के लिए कहती है। अब पेपी अपने दोस्त Dega के पास जाता है और उसे बताता है कि ये लोग जानते हैं कि हम कहाँ से आए हैं, इसीलिए हमें यहाँ नहीं रुकना चाहिए। लेकिन Dega अब और नहीं भागना चाहता, वह इन्हीं लोगों के बीच रहकर अपनी बची हुई जिंदगी यहीं गुजारना चाहता है और उनका तीसरा साथी भी यहीं रहना पसंद करता है। लेकिन पेपी वापस अपने घर लौटना चाहता है जहाँ उसकी गर्लफ्रेंड उसका इंतजार कर रही है, इसीलिए वह वहाँ से चला जाता है। तभी वह देखता है कि उन्हें ढूंढते हुए कोलंबियन अथॉरिटीज वहाँ आ गई हैं, जिन्हें देखकर पेपी वापस Dega के पास जाता है और उसे यहाँ से चलने के लिए कहता है, लेकिन उन्हें चारों तरफ से घेर लिया जाता है और उनका तीसरा साथी जो भागने की कोशिश करता है उसे गोली मार दी जाती है। अब पेपी और Dega को फिर से अरेस्ट करके रॉयल आइसलैंड भेज दिया जाता है, जहां फिर से पेपी को पाँच साल के लिए उसी अंडा सेल के अंदर डाल दिया जाता है और वार्डन Dega को एक डेविल आइसलैंड पर भेज देता है, जहां रहना मौत से भी बदतर है। अब धीरे धीरे समय बीतता जाता है और पेपी को उस कैद में पाँच साल गुजर जाते हैं। वह अब काफी कमजोर और बूढ़ा हो चुका है। एक बार फिर से वार्डन पेपी के पास आता है और वह उसे जिंदा देखकर हैरान रह जाता है। वार्डन नहीं समझ पाता है कि आखिर ऐसी कौन सी चीज है जो उसे अभी तक जिंदा रखे हुए है, जिसके लिए वह बार बार जेल से भागने की कोशिश करता है। अब वार्डन को डर है कि कहीं पेपी फिर से भागने की कोशिश ना करे, इसीलिए वह उसे डेविल्स आइसलैंड भेज देता है, जहां से किसी भी कैदी के लिए भागना नामुमकिन है। इस आइसलैंड पर ज्यादातर उन कैदियों को रखा जाता है जो अपना दिमागी संतुलन खो चुके हैं। तभी पेपी अपने दोस्त Dega से मिलता है, जो पिछले पांच सालों से इसी जेल में कैद था, लेकिन पेपी अभी भी यहाँ से भागने के बारे में सोच रहा होता है कि कैसे वह इस समंदर को पार कर सकता है। लेकिन Dega उसे बताता है कि इतनी ऊंचाई से कूदने के बाद उसका बचना नामुमकिन है, अगर वह बच भी गया तो पार करने के लिए उसके सामने विशाल समुंदर है। वहीं Dega ने वहां की दीवारों पर अजीब तरह की पेंटिंग्स बनाई होती हैं जो उसके बीते हुए कल को दर्शाती हैं। अब एक दिन पेपी बैठा हुआ समंदर की तरफ देख रहा होता है, तभी उसके दिमाग में एक आइडिया आता है और वह एक नारियल को पानी में फेंक देता है, जिसे लहरें अपने साथ बहाकर लैंड की तरफ ले जाती हैं। जिसके बाद पेपी और Dega बहुत सारे नारियल्स को इकट्ठा करके एक बोरी में भर लेते हैं और उनसे एक राफ्ट तैयार करते हैं और अगली सुबह अपने साथ थोड़ा खाने पीने का सामान लेकर उस जगह पहुंच जाते हैं। अब पेपी एक बड़ी सी स्माइल के साथ समंदर की तरफ देखता है, उसकी आंखों में उसके प्यार से मिलने की उम्मीद साफ झलक रही होती है। तभी Dega कहता है कि वह अब उस बाहरी दुनिया में नहीं जाना चाहता, क्योंकि अब वहां जाने के लिए उसके पास कोई वजह नहीं है। उसकी पत्नी ने भी किसी दूसरे आदमी से शादी कर ली है, इसलिए वह अपनी बाकी की जिंदगी इसी आइसलैंड पर गुजारना चाहता है। हालांकि पेपी चाहता है कि Dega उसके साथ यहाँ से भाग चले, लेकिन अब Dega ऐसा नहीं चाहता।
जिसके बाद पेपी और Dega बहुत इमोशनल हो जाते हैं और एक दूसरे को गले लगा लेते हैं। अब पेपी आखिरी बार अपने दोस्त से अलविदा कहकर उस नारियल की राफ्ट को पानी में फेंक देता है और उस पहाड़ी से नीचे कूद जाता है। तभी वहाँ एकदम सन्नाटा छा जाता है। Dega को लगता है कि पेपी ऊंचाई से कूदने की वजह से शायद सरवाइव नहीं कर पाया, लेकिन तभी पेपी नीचे से Dega को आवाज देता है और कहता है कि उसने कर दिखाया। Dega भी उसकी आवाज सुनकर बहुत खुश होता है और वे दोनों खुशी के मारे जोर जोर से चिल्लाने लगते हैं और अब पेपी लहरों के सहारे अपनी मंजिल की ओर बढ़ने लगता है। अब कुछ समय बाद हम फ्लाइट के अंदर पेपी को देखते हैं जो अब बहुत बूढ़ा हो चुका है और वह एक पब्लिशर से मिलने उसके पास आया है। वह उसके सामने कुछ डॉक्यूमेंट्स रखता है जिनके अंदर पेपी के पूरे जीवन की सच्ची कहानी है, जिसे लिखने के लिए उसकी पत्नी ने उसे कन्विंस किया था। लेकिन फ्रांस के अंदर पेपी अभी भी एक वांटेड है और अब वह वेनेजुएला में रहता है, लेकिन वह चाहता है कि उसकी कहानी को फ्रांस में पब्लिश किया जाए, क्योंकि ये कहानी उन अस्सी हजार कैदियों की है जिनमें से अधिकतर लोग उस आइसलैंड से कभी वापस ही नहीं आए। कहानी के अंत में हमें बताया जाता है कि हेनरी के द्वारा लिखी गई उसकी आत्मकथा Papillon फ्रांस के अंदर इक्कीस हफ्तों तक बेस्ट सेलिंग बुक रही, जिसके बाद सन उन्नीस सौ सत्तर में फ्रांस के मिनिस्टर ने एक ऑर्डर पास किया जिसमें हेनरी यानी कि Papillon को वापस फ्रांस लौटने की अनुमति दी गई और इस तरह ये कहानी खत्म हो जाती है। तो ये थी हेनरी के जीवन की सच्ची कहानी जो हमें सिखाती है कि अगर प्यार सच्चा हो तो इंसान उसके लिए सात समंदर पार भी कर सकता है, और शायद इसी उम्मीद ने पेपी को जिंदा रखा। कैसी लगी ये स्टोरी नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।